जैहिन दोस्तों स्वागत है आज की क्लास और आज की क्लास है हमारी एवरेज की तीसरी कक्षा और इसमें हम और भी अच्छे से टाइप्स को कवर करेंगे तो फटा-फट स्टार्ट करते हैं को लुशन्स गो question number अगला आ चुका है चोकि हमारा previous year, previous day का question स्टार्ट कर रहा हूँ पहले भी हमने इसको study किया है आपने सभी इसको स्टार्ट करिएगा ध्यान से करिएगा पढ़ते पढ़ते करिएगा कोई इशू नहीं है अराम से sometime को waste नकरें और ध्यान से करने की कोशिक करिएगा average के 12 संख्यओं का औसद जो है वो 20 है द्यान से करिएगा 12 संख्याओं का ओसत 20 है बहुत ही अच्छा कोश्न है और प्रत्हम पांच संख्याओं का ओसत मैने गल भी बताया था 5 संख्याओं का ओसत कितना है 18 है अंतिम 6 का क्या है 22 है तो च्हटी संख्या ग्याद करनी है क्या कहा है संख्या ग्याद के नहीं है, छटी संख्या का, आउस्त बोलो, यह संख्या बोलो बारह संख्याओं का मतलब क्या हुआ एक, दो, तिन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा और यह बारह, इसमें बूले हैं पहली पांच संख्याओं का उसल ठारा है अंतिम छे एक दो तीन चार पांच छे यहां तक ठीक है यहां तक की कितना है बाइस औसत है ठीक है तो बजगी छटी संख्या पने आप ही चटी संख्या बजगी अब क्या है ठीक है बारा संख्याओं का उसत 20 है यानि की बारा गुना 20 बारा दुनी 24 यानि की 240 अब इन्होंने बोला है पांच संख्याओं का उसत कितना है अठारा तो बारा ठे नबे स्वारी ठारा पंजे नबे ठीक है उसके बाद कितने का दिया है छे संख्याओं का उसत कितना है बा 32 टोटल कितना होगे इन दुनों का 222 बहुत बढ़ी है तो टोटल मैंसे सारी की सारी संख्याएं ही माइनस कर देंगे यानि कि 6, 5, 11 हो गई या 11 संख्याओं को 12 मैंसे माइनस कर दिया तो बजगी एक तो यानि कि दुनों को 240 मैंसे 222 माइनस किया तो कितना आ गया 18 तो यानि कि हमारा जो छटी संख्या का अउस्द क्या होगा 18 होगा clear है सबको जरूर थम दिखाए comment करे share करिएगा बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया अगला question अगला question try करने की कोशिश करिए बहुत अच्छा 20 संख्याओं का अउस्द 15 है प्रथम 12 संख्याओं का अउस्द 18 है same सवाल रहेगा comment करिएगा सभी comment करिएगा अच्छे से जल्दी से question समझ आ रहा है तो जरूर comment करिए जल्दी से करिएगा ऐसा है कि अगर आप comment नहीं करेंगे तो पता कैसे चलेगा सभी answer comment करिए 20 संख्याओं का अउस्द कितना है 15 है और 15 दूनी 30 चैन की 300 12 संख्याओं का 18 है 12 गुना 18 कर लो 216 ठीक यह जी आगे क्या कहा है साथ संख्याओं का अउस्द कितना है 11 77 टोटल कितना हो गया 293 और पूरा कितना था 300 तो माइनस किया कितना बचा 7 साथ ही अंसर है ठीक है जी कितना समझ आ रहा है बचा सभी clear है सबको साथ साथ में बताते रहिएगा साथ साथ में अगले कोश्ण की तरफ चलेंगे फिर अगले कोश्ण ट्राइए करिए 50 संख्याओं का उस्द 45 है 20 संख्याओं का उस्द 50 है 30 संख्याओं का 42 है अब 20 में संख्याओं ज्याद करने है सभी कोमेंट करिएगा question समझाए हुए है अगर आप मेरी regular videos देख रहे हो classes को लगाते रहिए सभी try करिए try करिए कोशिश film की तरफ वीडियो मत देखिए कि कोई movie लगी हुई है यहां पर पढ़ाई लगी हुई है बहुत बढ़ी है जी बहुत बढ़ी है जी तो पचास संख्याओं का उसस कितना है पैंतालिस ठीक है जी तो पचास गुना पैंतालिस कितना हो गया बाइस सो पचास और पहली बीस संख्याओं का यानि कि बीस संख्याओं का कितना है पचास यानि कि कितना हो गया हजार आ जाएगा ठीक है जी और 31 का कितना है 42 कितना आ जाएगा तेरा सो तो टोटल कितना हो गया ये त्रेइसो दो ये हो गया हमारा कितनी संख्याओं का हो गया 51 संख्याओं का कितने का? 51 का एक संख्या मिस है यानि कि बड़ी है और उन्होंने एक संख्या ही पूची है यानि कि 20 में नंबर पर आने वाली ठीक है? तो इसलिए यानि कि जो इनका ओस्त दिया था वो जादा संख्याओं का दिया था और हमारे पस जो 50 संख्याओं का उसत वैसे दिया था तो एक छोड़कर आगे जाएंगे यानि कि गिंती जब चलेगी वो एक से लेकर 51 तक चलेगी और जो 20 नंबर है वो मिस करेगा और 21 से शुरू करना था 22 भी गिंती वैसे जाना था आगे था जो कि आपका 31 संख्याओं तक काउंट होना था ठीक है जी यहां से लेकर यहां तक बनना था 31 संख्याओं का उसत ठीक है तो इसलिए इन दोनों को सब्ट्रेक्ट कर दीजिए तो कितना आ जाएगा आपका 22 ठीक है यह क्या किया है 302 से 2250 को माइनस किया तो आपका अंसर यह रहे क्लियर है क्लियर है सबको तो थम्स अप कर देजिए आगे चले बहुत बढ़िया नेक्स्ट कोश्चन ट्राइ करिए सभी ट्राइ करिए सिंपल सवाल है यह आए वो इंग्जाम्स में कोश्चन्स होते हैं सभी ट्राइ कर लिजिए स्पीड हाथ स्पीड में जी बहुत बढ़िया जी स्पीड ऐसे ही बनाए रखिये चलिए स्टार्ट करते हैं तीस संख्याओं को आउस्ट कितना है शालिस कितना हो गया टूटल तेरा सो असी कितना हो गया जी तेरा सो असी ठीक है जी पंदरा संख्याओं को आउस्ट कितना है ये दिया हुआ है संतालिस तो पंदरा संख्याओं को आउस्ट कितना हो गया साथ सो पांच और चौदा संख्याओं को आउस्ट कितना दिया है पंतालिस कितना होगे 600 300 ठीक है तो टोटल ये बात करें तो कितनी होगी 39 और ये 30 इनकी एक का ही फर्क है न ठीक है जो एक है वो 60 मी है यानिकी इन दोनों का टोटल कितना हो गया 1335 इसको इससे माइनस कर लो कितने का आगया फर्क 45 का कितने का आगया बटा 45 का क्लियर है सबको सभी जल्दी से जल्दी बताएं आप साथ साथ में खीक है जी बहुत बढ़ी है क्लियर है सभी को अंसर कैसे निकाल रहे है पटापटा इसी प्रकार से आपने ये सबी टाइप पेपर में भी क्लियर करने है एक और कोशन है, लास्ट कोशन है इस टाइप का, एक बार ट्राइ कर लीजिए फिर आगे चले 40 संख्याओं का आउसत 35 है और 25 संख्याओं का आउसत 30 है, 16 संख्याओं का आउसत 42 है 25 में, यनि कि एक संख्याओं की बात कर रहे हैं, वो अब आपको find out करने है, कर लो, कर लो, try करो चलो, start करते हैं, बहुत बड़ी है, 40 संख्याओं का आउसत कितना है, 35, कितना आ गया, 14, 100, 25, प्रथम 25 संख्याओं का आउसत कितना है, 30, 25 गुणा, 30, कितना हो गया, साड़े 700, और 16 संख्याओं का कितना है, 42, कितना हो गया, 700, 600, 32, टोटल कितना हो गया, 2, 14, 22, ठीक है, और ये कितना हो गया, 41 संख्याओं ये है, और ये कितनी है, 40 फर्क कितने का बढ़ गया, 1 संख्याओं का, और आपको भी एक ही निकालनी थी, इस दी आपस में इन दोनों को माइनस कर दिया, कितने का फर्क बढ़ गया, 22 का, तो आपका अंसर क्या आ गया, 22, बोलिए clear है, सभी बताएं, clear हुआ क नहीं हुआ, जी, बहुती तगड़ा सवाल था ये, जल्दी से जल्दी अगला सवाल, स्टार्ट कर रहा हूं, 50 से 120 तक किस्मस्त संख्याओं का, पूर नांक ज्याद करना है, तो मैं आपको इसका एक बता देता हूं, अगर regular series हो, तो आपको formula लगाना है, first number, plus last number, divided by two, बस, और कुछ निकरना है, ठीक है, तो first number कितना आएगा विटा, पचास, last number 120, over 2, कितने होगे, 170, बटा 2, 2, 8, 16, 25, 10, तो answer कितना आएगा जी, कितना आएगा, 85, अब फिर से बता रहा हूं, regular series में, जैसे कि ये counting है, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, मतलब regularly number चलेंगे, तब ही ये लगेगा, ऐसे नहीं लगेगा, ठीक है, याद रखिएगा, regularly number रगेगा, अगला question स्टार्ट करिए, answer बताईए, एक से लेकर 90 तक की संख्याओं का पूर्णा क्या होगा, तो वही, एक जमान 90 बटा दो, यादि कि 91 बटा दो, total कितना हो गया, 45.5, कितना हो जाएगा, 45.5, clear है जी, speedway, hard speed में रखिए जी, speedway रखिए, बहुत बढ़िये जी, अगला सवाल, सभी, फिर से try करिए और comment करिए, अपना answer जल्दी से जल्दी कर निकाले की कोश्च करिए, क्या answer होगा, सम संख्याओं का पूछा है अब, even numbers, even number में निकालिये, 120 प्लस 248 बटा दो, दो, दो एकम दो, दो अठी सोला, दो चौक के, आठ, 184, 184 answer बिल्कुल सही, clear, सबको clear हो रहा है इस type का question, अगला सवाल, सेम रहेगा, जल्दी से जल्दी करिए, जल्दी से जल्दी करिए, एक, जमा 71 बटा दो, 72 बटा दो, दो, तीए 6, दो चीके 12, कितना अंसर आगे जी, 36, 36 इसका अंसर रहेगा, समझ आ रहा है और नहीं आ रहा है, अगला सवाल, फटा फट चलाईए, फटा फट चलाईए, हाथ फटा फट चलाईए, वीडियो को मत देखिये, सिर्फ question का हाथ चलाईए अपना, हाँ, आंखों से question होना जुरूरी है, 51 और 137, तो टुटल कितना हो गया, 188, कितना आ जाएगा, बहिया कुछ नहीं आएगा, सिर्फ अंसर आएगा, 94, लेटो रहो, जल्दी से करो, clear है, next, question थोड़ा सा बदला है, question थोड़ा सा बदला है, फिर भी try करिए, जादा फर्क नहीं है, दस के गुणज है, यानि कि multiple of ten है, ठीक है, जो कि 18 to 140, नहीं, दस से 18 रह तक के हैं, अच्छा, दस के होने चाहिए, और अठार में गुणज से, यानि कि 18 से लेकर 14, तो 18 रहाते हैं, आपके 180, इसके आगे count करना शूर कर दिए, 190, ऐसे करके कहां तक चलाएगा, 400, 210, अब टू, 400, ऐसे होंगे, क्लियर हो रहा है, अब पहला प्लस अंतिम, डिवाइड़ बाए 2, 180, जमा 400, बटा 2, कितना हो गया, पांच सो असी, दो सो नबे, कितना होगा, दो सो नबे, I hope कि क्लियर हो रहे होंगे questions, फड़ा फड़ चलाएगा, फड़ा फड़ चलाएगे, अगला question है, दस के प्रथम, प्रथम बोल दिया, यहां पे पहले 12, गुनज, यानि कि, दस के प्रथम 12, यानि कि, दस का कौन हुआ, दस, बीस, तीस, अब टू बारा तक, यानि कि, एक सो बीस तक, ठीक है जी, कितना होगा जी, निकालिए निकालिए, शाबाज, शाबाज, जल्दी से हाथ चलने चाहिए, आज की तरह आपके हाथ और कुमेंट चलने चाहिए, कुमेंट होते रहने चाहिए, दस, एक सो बीस, बटा दो, एक सो तीस, बटा दो, दो चीके बारा, दो पंजे, दस, अंसर आगया भिया, हवा, हवा, क्लियर है जी, क्लियर है, questions clear हो जाने चाहिए अगला question अगला question जी अगला question answer निकालें जी क्या answer होगा बस यूं direct पूछा होता है तो कैसे करेंगे 144 प्लस 360 एक ट्रिक से ही question हो रहा है कुछ नहीं है दो दूनी चार दो पंज़दस दो दूनी चार 252 252 clear है जी सबको I hope सबको अच्छे से clear हो रहे हैं यह questions अच्छे से clear हो रहे हैं और best वाले आपको समझ भी आ गए होंगे questions I hope कि आपको अच्छे से clear होए होंगे एक और question है करिएगा ट्राय करिएगा साथ साथ में मिलके कमेंट कर दीजेगा सभी answer कमेंट करिएगा बच्छों क्या answer आता है आपका यह average के questions हैं एक सो तीस और नो सो एक हजार तीस यह होगे दो से कार दो दो पंजे दस दो एक कम दो दो पंजे दस यह निकि पान सो पंद्रा यह था इसका question I hope कि आपको अच्छे लग रहे हैं questions ठीक हैं तो इसी परकार से हम और भी questions लेकर आएंगे आपके लिए नई वीडियो में तो बने रहेगा इसी चैनल पर तो यहीं पर class माप्त करता हूं नई वीडियो के साथ मिलेंगा तब तक के लिए अपना खास ख्याल रखेगा जै हिंद जै भारत